नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel educatedshravasti में। आज हम बात करेंगे vitamins के बारे में। vitamins हमारे लिए क्यों आवश्यक हैं, vitamins कितने प्रकार के होते हैं और vitamin की कमी से कौन-कौन से रोग हमारे शरीर में उत्पन्न होते हैं और उन रोगों से लड़ने के लिए हमें किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो vitamin शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा इंट्रो देख लेते हैं कि हम जो दिन प्रतिदिन की क्रियाएं करते हैं उन सभी को करने के लिए हमें एनर्जी की आवश्यकता होती है और वह एनर्जी हमें कैसे प्राप्त होती है। अगर हम एक बैलेंस डाइट लें तो इसका मतलब पोषण युक्त आहार लें और पोषण युक्त आहार में उचित मात्रा में vitamin, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट और न्यूक्लिक एसिड का समावेश होना चाहिए। इन सभी चीज़ों का एक उचित समावेश हमें एक पोषण युक्त आहार से मिल सकता है। तो दोस्तों, हम इन सभी चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा सा जानेंगे। प्रोटीन, फैट, vitamin, कार्बोहाइड्रेट और न्यूक्लिक एसिड, इन सभी चीज़ों को हमारे शरीर में आवश्यकता होती है। इन सभी को हम थोड़ा-थोड़ा सा जानेंगे। दोस्तों, vitamin जो है हमारे शरीर को विभिन्न रोगों से बचाता है। एग्जाम्पल आप ले लीजिए, विटामिन ए की कमी से हमारे शरीर में रतौंधी का रोग हो जाता है, जिससे हम देख नहीं पाते हैं। विटामिन ए अगर हमारे शरीर को संपूर्ण रूप से मिलता रहे तो हम रतौंधी से बीमारी को भगा सकते हैं। दोस्तों, इसी प्रकार से प्रोटीन हमारे शरीर में जो विकास और वृद्धि होती है उसमें जो है प्रोटीन सहायक होते हैं। हमारे शरीर में जो ग्रोथ होता है, जो डेवलपमेंट होता है किसी भी पार्ट का या किसी भी चीज़ का, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है प्रोटीन। फैट जो है हमारे शरीर की त्वचा को मुलायम बनाए रखता है। फैट की कमी से हम, हमारी त्वचा सूखेपन का शिकार हो जाती है। साथ ही बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़, फैट से हमें 20 से 25% ऊर्जा मिलती है। जो फैट होता है वो हमारे शरीर को 20 से 25% ऊर्जा देता है। कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट जो है वो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। इसमें कार्बन का अनुपात और हाइड्रोजन का और ऑक्सीजन का वन अनुपात टू अनुपात वन होता है। दोस्तों, हमें 50 से 75% एनर्जी, 50 से 75% ऊर्जा जो है कार्बोहाइड्रेट से मिलती है हमारे शरीर को।
फिर बात आती है न्यूक्लिक एसिड की। न्यूक्लिक एसिड दो प्रकार का होता है, डीएनए और आरएनए, जो हमारे शरीर, जो हमारे आनुवंशिक गुण को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाने का कार्य करती है। दोस्तों, ये थी छोटी सी इंट्रो हमारे बैलेंस डाइट के बारे में। तो अब हम शुरू करते हैं vitamin. vitamin के बारे में आज के वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे शरीर को कौन-कौन से vitamin की आवश्यकता होती है और सबसे पहले देखेंगे कि vitamin ki khoj kisne ki. तो हम शुरू करते हैं vitamins के बारे में। Who discovered the vitamins? एक वैज्ञानिक जिनका नाम हॉपकिंस हैं, इन्होंने vitamins की खोज की। सन उन्नीस सौ उनतीस में इन्हें मेडिसिन का नोबेल प्राइज़ दिया गया। और जो शब्द vitamin है, vitamin शब्द की खोज फंक नामक वैज्ञानिक ने उन्नीस सौ बारह ईस्वी में किया। दोस्तों, vitamins जो होते हैं वो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। Most of the vitamins are not synthesize in sufficient amount by the organism. अधिक मात्रा में vitamin व्यक्ति के शरीर में सिंथेसाइज मतलब बन नहीं पाती हैं, इसलिए vitamin को रिक्वायर करने के लिए, vitamin को बनाने के लिए हमें बाहर से वस्तुओं को खाना पड़ता है। Vitamins are required for specific metabolic reaction within the cell. Vitamins are essential nutrients. Vitamin जो होता है वो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होता है, because animal can not synthesize such compound in adequate amount for its daily need. क्योंकि जो ऑर्गेनिज्म होता है या जो एनिमल होता है वो vitamin को जिसकी आवश्यकता होती है, जो डेली नीड होता है, वो नहीं बना सकता है अपने शरीर में। इसलिए vitamins हमारे शरीर का एसेंशियल न्यूट्रिशन है, इसको हमें बाहर से एब्जॉर्ब करना पड़ता है। तो vitamins दो प्रकार के होते हैं, एक वाटर सॉल्युबल और दूसरा फैट सॉल्युबल। तो चलिए अब हम देखते हैं vitamins टू टाइप्स के। तो अब हम बात करने वाले हैं दोनों तरह के vitamins के बारे में।
ये देखिए, ये वाटर सॉल्यूबल vitamin है, ये फैट सॉल्यूबल vitamin है। जो वाटर सॉल्यूबल vitamin है वो बी एंड सी है और जो फैट सॉल्यूबल vitamin है वो ए डी ई एंड के है। दोस्तों, कोई अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि vitamin B D E and K में कौन सा vitamin फैट सॉल्यूबल नहीं है, तो दोस्तों vitamin बी ये फैट सॉल्यूबल नहीं है, ये इसका राइट आंसर है। अब हम बात करने वाले हैं vitamin D and vitamin K के बारे में। ये दोनों vitamin हमारे शरीर के अंदर बनते हैं। vitamin D ये जो है इसको सन vitamin भी कहते हैं। जब सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणें हमारी स्किन पर पड़ती हैं तो vitamin D का निर्माण होता है। अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती हैं, बैगनी, अल्ट्रावायलेट बैगनी किरणें जिसको हम कहते हैं, वो हमारे स्किन पर जब पड़ती हैं तो vitamin D का फॉर्मेशन होता है। दोस्तों, एंड vitamin के हमारे जो है शरीर के लार्ज इंटेस्टाइन में इसका फॉर्मेशन होता है। लार्ज इंटेस्टाइन जाकर तीन पार्ट में डिवाइड हो जाता है, कैलिकम, कोलोन एंड रेक्टम। जो कोलोन वाला पार्ट होता है इसमें कुछ बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो vitamin के का फॉर्मेशन करते हैं। दोस्तों, vitamin के का फॉर्मेशन हमारे शरीर के लार्ज इंटेस्टाइन के कोलोन पार्ट में होता है जो कुछ बैक्टीरियों के द्वारा किया जाता है। दोस्तों, अगर आपसे कोई सवाल पूछे कि हार्मोन्स vitamin किसको, किसको कहा जाता है, तो आप जवाब देंगे VitaminDkoHormonsvitaminkahajatah है। vitamins कितने प्रकार की होती हैं और उनका केमिकल नेम क्या है और उनकी कमी से होने वाले जो डिजीज़ हैं, जो बीमारी हैं, वो कौन से होते हैं। तो हम बात करेंगे vitamin ए के बारे में। तो सबसे नंबर एक vitamin ए, इसका केमिकल नेम होता है रेटिनॉल। रेटिनॉल इसका केमिकल नेम है। और नंबर दो, इसको हम जीरोफाइटॉल भी कह सकते हैं, इसका दूसरा नाम जीरोफाइटॉल है। इसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, व्यक्ति रात में देख नहीं पाता है, जिसको हम रतौंधी कहते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है। और नंबर टू, इससे एक बीमारी और होती है जिसको हम जीरो जीरोप्थैल्मिया कहते हैं। जीरोप्थैल्मिया जो होता है, हमारी आँखों में जो रेटिना होता है उसके अंदर एक पतली सी लेयर पाई जाती है, वो सिकुड़ने लगता है, जिससे व्यक्ति बहुत कम देख पाता है, देखने में उसको दिक्कत होने लगती है, जिसको हम जीरोप्थैल्मिया कहते हैं। अगर जीरोप्थैल्मिया का इलाज सही समय पर नहीं कराया गया तो ये बाद में चलकर एक बड़ी बीमारी का रूप धारण कर लेता है, जिसका नाम होता है केराटोमैलेशिया।
केरेटोमलेशिया जिसमें व्यक्ति देखने में दिक्कत होती है, व्यक्ति देख नहीं पाता है। मतलब कि हमारी जो रेटिना है उसमें जो क्रेनिया है उसमें जो एक लेयर पाई जाती है वो सिकुड़ जाती है और व्यक्ति को देखने में बहुत परेशानी होने लगती है। तो vitamin ए जिसका केमिकल नेम रेटिनॉल है और उसका दूसरा केमिकल नेम जीरोफाइटॉल है, इसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होता है और जीरोप्थैल्मिया होता है। अगर जीरोप्थैल्मिया का इलाज नहीं कराया गया तो वह केरेटोमलेशिया में बदल जाता है। दोस्तों अब हम बात करेंगे दूसरे vitamin के बारे में। vitamin ए के बाद vitamin बी वन का नाम आता है। vitamin बी वन का नाम थायमीन है, इसका केमिकल नेम थायमीन है और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। दोस्तों बेरी बेरी रोग का मतलब होता है शरीर में जकड़न होने लगती है, शरीर में जकड़न हो जाता है और व्यक्ति चलने फिरने में दिक्कत महसूस करने लगता है। इसका जो स्रोत है वो मूंगफली है, तिल है, सूखी मिर्ची है और हरी सब्जियां हैं। दोस्तों अब हम बात करेंगे बी टू के बारे में, vitamin बी टू के बारे में। vitamin बी टू का नाम केमिकल नेम इसका है राइबोफ्लेविन है और इसकी कमी से जो बीमारी हो जाती है वो ग्लोसिटिस हो जाती है। इस बीमारी का नाम ग्लोसिटिस है। इसका मतलब होता है हमारी जीभ जो है वो फटने लगती है, जीभ फटने लगती है और जीभ में सड़न उत्पन्न हो जाता है। और इसको ठीक करने के लिए या इसका जो vitamin बी टू का जो स्रोत है वो है मांस, हरी सब्जी और दूध। इन सभी का सेवन करने से vitamin बी टू हमें प्राप्त होता है। अब हम बात करते हैं vitamin बी थ्री के बारे में। vitamin बी थ्री का केमिकल नेम होता है निकोटिनामाइड, इसका नाम निकोटिनामाइड है और दूसरा नाम नियासिन है। दोस्तों इससे जो बीमारी होती है उसे प्लेग्रा कहते हैं। प्लेग्रा बीमारी को हम थ्री डी नेम भी दे सकते हैं। दोस्तों इसको हम थ्री डी नाम से भी जानते हैं। इसका मतलब होता है प्लेग्रा में तीन बीमारी होती है। नंबर एक डायरिया, नंबर एक फर्स्ट डी का मतलब डायरिया और दूसरा डायमेंशिया और तीसरा डर्मेटाइटिस। डायरिया में व्यक्ति को दस्त आने लगता है और डायमेंशिया में व्यक्ति के सोचने समझने की क्षमता जो है वो कम हो जाती है, मतलब उसका मेमोरी जो है वो लॉस हो जाता है। ये अल्जाइमर हो जाता है, उसका मेमोरी लॉस हो जाता है। और जो डर्मेटाइटिस है इसका मतलब त्वचा में इन्फेक्शन होना, दाद और खुजली का होना। तो प्लेग्रा में को हम थ्री डी को भी नाम से जानते हैं, डायरिया, डायमेंशिया एंड डर्मेटाइटिस।
अब हम बात करते हैं vitamin बी फाइव के बारे में। Vitamin बी फाइव का केमिकल नेम है पेंटोथेनिक एसिड। पेंटोथेनिक एसिड, इसकी कमी से whitening of hair. Whitening of hair का मतलब होता है कि किसी भी व्यक्ति को आपने देखा होगा कम उम्र में उसके बाल जो है वो सफ़ेद होने लगते हैं, मतलब बालों का सफ़ेद होना vitamin बी फाइव की कमी से होता है। और vitamin बी फाइव का स्रोत है मांस, दूध, गन्ना, हरी सब्जी इत्यादि से vitamin बी फाइव का स्रोत है। अब हम बात करते हैं vitamin बी सिक्स के बारे में। Vitamin बी सिक्स का केमिकल नेम है pyridoxine. Pyridoxine vitamin B six की कमी से होने वाला रोग जो है वो एनीमिया है। एनीमिया तो आप लोगों को पता ही होगा। एनीमिया में आरबीसी का बनना जो है कम हो जाता है, जिससे व्यक्ति का शरीर जो है वो पीला पड़ने लगता है, आरबीसी सेल्स का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है, व्यक्ति का शरीर कमज़ोर हो जाता है। इन सभी के लिए जो स्रोत है वो vitamin बी सिक्स का जो स्रोत है वो दूध है, मांस है और हरी सब्जी है। दोस्तों, आप लोगों को एक चीज़ पता होगा, जब कोई डॉक्टर किसी को आयरन की टैबलेट देता है तो उसके साथ जो है फोलिक एसिड को भी मिक्स करके देता है। ऐसा क्यों? आपने कभी सोचा कि ऐसा क्यों होता है? दोस्तों, आयरन जो है वो हमारे शरीर में तभी डाइजेस्ट हो पाएगा, हमारे शरीर में तभी जो है वो पूरी तरीके से डाइजेस्ट होगा जब हमारे शरीर में फोलिक एसिड की मात्रा उसी के हिसाब से होगी। इसीलिए डॉक्टर जब आयरन की टैबलेट देता है तो उसके साथ फोलिक एसिड भी मिला देता है। अब आता है vitamin B twelve. Vitamin B twelve का जो केमिकल नेम है वो है साइनोकोबालामाइन। अब जो है आप जो है इसका मतलब निकाल सकते हैं केमिकल नेम से ही, साइनोकोबालामाइन। इसमें आप देखिए यहाँ पे कोबाला लिखा है। कोबाला का मतलब होता है कोबाल्ट। जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है उसी को vitamin बी ट्वेल्व कहते हैं। इसकी कमी से पर्नीसियस एनीमिया नामक रोग हो जाता है। पर्नीसियस एनीमिया का मतलब होता है व्यक्ति का नर्वस सिस्टम बहुत प्रभावित हो जाता है। जो नर्वस सिस्टम, जो तंत्रिका तंत्र होती है वो प्रभावित हो जाता है।
हाथ पैर सुन्न पड़ने लगते हैं, मतलब हाथ पैर सुन्न हो जाता है और व्यक्ति अच्छे से किसी कार्य को नहीं कर पाता है। वो ठंडे और गर्म में, ठंडे और गर्म में फ़र्क नहीं कर पाता है। जब हाथ पैर उसका सुन्न हो जाएगा, पर्नीसियस एनीमिया डिजीज हो जाएगी, तो हाथ पैर सुन्न हो जाएगा तो वो गर्म और ठंडे में कैसे फ़र्क करेगा। इसके साथ ही उसके पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम में भी कुछ ना कुछ समस्या आ जाती है। अब हम बताएंगे कि इसका जो स्रोत है बी ट्वेल्व का, वो मांस है, अंडा है, दूध है, हरी सब्जियां हैं। अब हम बात करते हैं विटामिन सी के बारे में। विटामिन सी का जो है केमिकल नेम है वो है एस्कॉर्बिक एसिड। एस्कॉर्बिक एसिड, अब जो है आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि एसिड, एसिड का मतलब खट्टा। ये खट्टा चीज़, जितने भी खट्टे चीज़ हैं उसमें जो है विटामिन सी पाया जाता है। इसकी कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। हमारे दांतों की जो मसूड़े होती हैं उसमें खून निकलने लगता है और दुर्गंध आने लगता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। और विटामिन सी जितने भी खट्टे पदार्थ हैं उन सब में पाया जाता है, जैसे कि आंवला, टमाटर, संतरा और नींबू। अगर कोई आपसे पूछता है कि सबसे ज़्यादा विटामिन सी किस में पाया जाता है तो आपका जवाब होना चाहिए आंवला। सबसे ज़्यादा विटामिन सी आंवले में पाया जाता है। अब हम बात करते हैं विटामिन D के बारे में। विटामिन D का केमिकल नेम है कैल्सीफेरॉल। कैल्सीफेरॉल, इसकी कमी से रिकेट्स नामक रोग हो जाता है। रिकेट्स नामक रोग जो है वो बच्चों में होता है। और उसी के साथ साथ ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोमलेशिया ये जो बीमारी है ये भी हड्डियों में, हड्डियों को कमज़ोर कर देता है। लेकिन ये बीमारी जो बुजुर्ग व्यक्ति होती हैं, जिनकी उम्र अधिक हो जाती है, उनके होती है, उनको ये बीमारी होती है। रिकेट्स का भी लक्षण हड्डियों का कमज़ोर होना और ऑस्टियोमलेशिया का भी लक्षण हड्डियों का कमज़ोर होना। ऑस्टियोमलेशिया और रिकेट्स का एक एग्जाम्पल बहुत अच्छा है, बोब्ड लेग। जिन बच्चों में बीमारी जो होती है, वो जिन बच्चों में ये रिकेट्स नामक बीमारी होती है, उनका जो खड़ा होते हैं जब वो उनका मतलब ये देखिए, कोई बच्चा अगर सीधा खड़ा है तो वो समझ लीजिए कि नॉर्मल है, और कोई बच्चा अगर पैर ऐसे करके खड़ा है, इसको कहते हैं बोर्ड लेग, इसका मतलब उसको रिकेट्स नामक बीमारी हो गई है। आप लोग, आपने बहुत लोगों को देखा होगा कि जब वो खड़े होते हैं तो थोड़ा तिरछे खड़े होते हैं, तो मतलब उनको रिकेट्स नामक बीमारी होती है। अब जो है इसका जो स्रोत होता है विटामिन D का, विटामिन D का स्रोत है दूध, मक्खन और अंकुरित अनाज। विटामिन D का स्रोत है।
और vitamin D को ही हम हार्मोन्स भी कहते हैं। vitamin D हमारे ये नेचुरल चीज़ है, ये नेचुरली मिलता है, ये हमें सनलाइट से प्राप्त होता है। देखते होंगे आप लोग, जब बच्चा पैदा होता है, जब उसको तेल मालिश होती है उसकी, तो धूप में ले जाकर उसको बैठाया जाता है। वो इसीलिए बैठाया जाता है ताकि उसकी हड्डियां जो है वो मजबूत हो जाएं। vitamin D जो है वो नेचुरली मिलता है, इसको हार्मोन्स vitamin भी कहते हैं। और फिर हम बात करते हैं vitamin ई के बारे में। vitamin ई का जो केमिकल नेम है वो टोकोफेरॉल है। vitamin ई का केमिकल नेम टोकोफेरॉल है। इसकी कमी से इनफर्टिलिटी रोग हो जाता है। बहुत ही गंभीर समस्या है इनफर्टिलिटी। आजकल इस बीमारी से बहुत अधिक लोग ग्रसित हो जाते हैं, क्योंकि इन्वायरमेंट में इतने सारे पॉल्यूशन हो गए हैं कि व्यक्तियों के अंदर vitamin ई की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। इनफर्टिलिटी मतलब नपुंसकता हो जाता है। आपने बहुत से औरतों को देखा होगा जिनके बच्चे नहीं उत्पन्न होते हैं, बच्चे नहीं पैदा होते हैं, उनको बांझ कहा जाता है। ये कमी सिर्फ इनफर्टिलिटी के द्वारा ही होती है। नपुंसकता, इसका मतलब नपुंसकता होता है। कोई पुरुष, अगर किसी पुरुष के अंदर vitamin ई की कमी है तो वो वो नपुंसक हो जाता है, और अगर किसी महिला के पास vitamin ई की कमी है तो वो बांझ कहलाती है। दोस्तों, अब सबसे आखिरी vitamin के बारे में अब हम बात करते हैं, vitamin के। इसका जो केमिकल नेम है वो फाइलोक्विनोन है। फाइलोक्विनोन, इसकी कमी से ब्लीडिंग होने लगता है। मतलब हमारा शरीर, इसको हम आपको ठीक से समझाते हैं। जब हमारा शरीर, शरीर का अंग कहीं थोड़ा सा कट जाता है और वो खून जो बहने लगता है, कुछ देर के बाद रक्त का थक्का बन जाता है। तो ये रक्त का थक्का किसके वजह से बनता है? vitamin के की वजह से। अगर vitamin के की कमी होगी हमारे शरीर में तो रक्त का थक्का नहीं जमेगा और खून बहता रहेगा। vitamin के का सबसे बढ़िया स्रोत है टमाटर और हरी सब्जी। दोस्तों, हमने आपको vitamin ई के बारे में बताया था, लेकिन इसका स्रोत जो है वो बताना भूल गए थे, तो आप लोग सुन लीजिए। vitamin ई का स्रोत जो है ये दूध, मक्खन, अंकुरित अनाज और हरी सब्जियां vitamin ई का सबसे अच्छा स्रोत है। और vitamin ई इनफर्टिलिटी उत्पन्न करता है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। अब हम नेक्स्ट टॉपिक में नए चीज़ के साथ मिलेंगे, नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks a lot आप सभी दोस्तों को वीडियो देखने के लिए।